आज हम रीड करेंगे chapter number seventh, the painted ceiling. तो सीलिंग होती है छत और पेंटेड मतलब होता है पेंट की हुई छत। तो हम इस लेसन को पढ़ने से पहले इसकी कुछ झलक देख लेते हैं कि लेसन में आगे क्या होने वाला है। If you if you were given a chance, यदि आपको एक चांस दिया जाए टू पेंट the ceiling, जो आपके जो घर की छत है, जो रूम की छत है, उसको पेंट करने का अगर आपको मौका दिया जाए of your room just the way you please, तो आप कितना खुश होगे। What would you paint on it, आप इस पर क्या क्या पेंट करोगे। This is a poem about a painted ceiling. ये जो एक पो, ये पोइम है ये एक पेंटेड सीलिंग के बारे में है। That charms charms होती है जो मन को अच्छा लगती है, एंड फैसिनेटेड the poet, जो जो है मन को अच्छा लगती है और जो है इससे क्या है पोइट खुश हो जाता है। My grandpa lives in a wonderful house, तो मेरे जो दादाजी हैं एक बड़े अद्भुत घर में रहते हैं। With a great with a great many windows and door, जिसमें क्या है उस घर में क्या है बड़े बड़े जो है बड़ी खिड़कियां और दरवाजे लगे हुए हैं। There are stairs that go up, यानी ऊपर जाने के लिए क्या लगी हुई है, जो है स्टेयर्स लगी हुई है, पौड़ी लगी हुई है। And stairs that go down, और नीचे आने के लिए भी क्या है पौड़ी लगी हुई है। And such beautiful slippery floor, और जो बड़ा सुंदर जो है फर्श लगा हुआ है। But oh but of all of the rooms, परंतु सारे जो रूम्स के अंदर, even mother's and mine, mummy और मेरे रूम में भी, एंड the book room, और जो हमारा बुक रूम है जहाँ हम किताबें रखते हैं वहाँ पर भी, and a parlour and all, parlour का मतलब होता है बैठक, जो हमारी बैठक है उसमें भी। और जो हमारा मतलब कहने का है ये तात्पर्य है कि हमारा जितना भी घर है उस पूरे जो है घर में क्या है जो है अच्छी तरह से स्लिपरी फ्लोर लगा हुआ, फर्श लगा हुआ है। I like the green dining room, मैं जो ग्रीन डाइनिंग रूम उसको सबसे ज़्यादा पसंद करता हूँ। So much the best because of its ceiling and wall, क्योंकि इसकी जो छत और दीवार है उसके ऊपर क्या है अच्छी अच्छी पेंट की हुई है। उसके बाद आगे है राइट ओवर your head, ठीक आपके सिर के ऊपर is a funny round hole, उसमें क्या एक फनी राउंड होल है with apples and pears falling through, और उसमें जो है एप्पल्स और पियर्स को दिखाया गया है। There is a big bunch of grapes, bunch होता है गुच्छा, बंच ऑफ ग्रेप्स होता है अंगूर का गुच्छा, एक अंगूरों का गुच्छा। All purply and sweety, purply का मतलब होता है बैंगनी रंग का और मीठा। And melons and pineapples, melons होते हैं खरबूजे और पाइन एप्पल्स होते हैं अनानास, यानी जो किस तरह की जो पिक्चर्स की उसमें कहता है कि अंगूर, मेलन्स और पाइन एप्पल्स जो है ये भी छत पर जो है क्या है पेंट किए हुए हैं। They tumble and tumble, they tumble and tumble, उससे क्या खुश होते हैं, बट नेवर कम डाउन, कभी नीचे नहीं आते। क्या है वो फल कभी नीचे क्यों नहीं आते, क्यों नहीं आते? क्योंकि वो सिर्फ क्या है एक आर्टिफिशियल, जैसे कि हम अपने रसोई घर में इत्यादि में एक जो है फ्रूट टाइप्स की जो टाइल आती है वो लगाते हैं। इसलिए जो पोइट है, जो बच्चा जिसकी वो कल्पना करता है, तो बच्चा कहता है कि हमारे घर में अलग अलग प्रकार के फ्रूट्स हैं, परंतु कोई भी फ्रूट हमारे नीचे नहीं आता। क्यों? क्योंकि they are only सिर्फ और वो एक नकली है। दो यदि I have stood underneath a long while, वो कहता है कि मैं मैंने जो है कई बार इसके लंबे टाइम तक जो है इन फलों के नीचे मैंने रुक कर भी देखा है। With my mouth open wide, और मैंने कई बार अपना मुंह भी पूरा खुला किया है। फॉर ऑलवेज I hoped, जिसे मुझे हमेशा आशा रहती है, just a cherry would drop from my pile. तो वो कहता है कि एक दिन जो है उन जो पिक्चर में से एक पेरी चेरी जो है टूट करके मेरे मुंह में जरूर गिरेगी। उसके बाद आगे, नो मैटर, ये कोई बात नहीं है, how how early, early तक कितना जल्दी, I run there to look, to look होता है उनको देखने के लिए मैं दौड़ती हूँ। It has always begun to fall through, to fall through मतलब गिरना, ऑलवेज मीन्स सदैव, बिगन स्टार्ट करना। एंड वन नाइट, एक रात को, when it bed night, जब ये सोने का समय था, I crept to into see, I crept into see, crept का मतलब होता है रेंगते हुए, मतलब दुब के कदमों से चलना। It was falling by candle light too, और वो क्या है कि कैंडल लाइट भी गिर गई थी। I am sure, मुझे विश्वास है, that they are magically fruits and वो क्या है सिर्फ एक जादुई फल है। And each one makes you hear things, और ईच में उनमें से प्रत्येक मैक्स आपको बताते हैं here things और सी थिंग्स और गो फॉरएवर इंडिविजुअल, इंडिविजुअल होते हैं अदृश्य जो हमें दिखाई नहीं देते, अदृश्य, but it is not use, परंतु इनका कोई यूज नहीं है। एंड ऑफ कोर्स इसलिए I shall just never come know, I shall, I shall, I means मैं, शैल मीन्स गा गेगी, जस्ट में होता है अभी, और नेवर, नेवर का मतलब होता है कभी नहीं, नो मतलब होता है जानना। देखो बच्चों के एन ओ डब्ल्यू, इसको हम नो पढ़ेंगे, क्या पढ़ेंगे? Know. I shall just never know, I shall मैं नोवर, मैं इसके बारे में कभी नहीं जाने पाऊंगा, क्योंकि वो सारे क्या हैं नकली हैं।
आगे है for the ladders too heavy to lift, और जो सीढ़ी है वो उठाने में बहुत भारी है। एंड the chairs, chairs भी are not nearly, और वो चेयर वो नज़दीक भी नहीं है। सो टॉल I need, और वो इतनी लंबी नहीं जितनी कि मुझे ज़रूरत होती है। यानी बच्चा कहता है कि जो हमारे घर में चेयर्स हैं और टेबल हैं वो इतने ज़्यादा बड़े भी नहीं हैं जितनी मुझे ज़रूरत होती है। यानी वो कहता है कि अगर बड़े बड़े चेयर और टेबल हों तो मैं उनके ऊपर चढ़ करके आराम से जो है फलों को उतार सकता हूँ। आगे है without having accomplished the deed, deed का मतलब होता है कार्य, विदाउट माने के बिना, और अकम्प्लिश्ड माने पूरा, बिना कार्य, बिना जो है काम पूरा किए। It's a little bit sad, और अंत में क्या उदासी से कहता है, कहती है when you seem very near, जब आप बहुत नज़दीक दिखाई देते हो। व्हेन का मतलब जब, you means होता है आप, सीम दिखाई देना, वेरी नियर बहुत नज़दीक। टू एडवेंचर्स, एडवेंचर होता है साहस होना, एंड थिंग्स वस्तुएं, of that sort, which sort मतलब छोटा, which nearly begin जब वो शुरू में स्टार्ट होती है, एंड then तब, don't and you know आप जानते हो, it is only because of you are short, ये सिर्फ किस लिए है, because you are short, कि आप कदम जो है कद से क्या हो, छोटे हो। तो ये तो थी आपकी पोएम। अब इसके हम देखते हैं वर्ड मीनिंग। पहला वर्ड है पार्लर मीन्स बैठक, थ्रू मीन्स होता है में से, बंच ऑफ ग्रेप्स अंगूरों का गुच्छा, पर्पली मीन्स बैंगनी रंग, और मेलन्स मीन्स खरबूजे, और क्रैप मीन्स रेंगना, इनविजिबल मीन्स अदृश्य, एकम्प्लिश्ड मीन्स पूरा किया, और डीड मीन होता है काम। इसका जो फर्स्ट क्वेश्चन है, इसका जो आप बुक में क्वेश्चन है, इसका आंसर जो है बी है, इसका राइट आएगा एलिप्स थ्री। सेकंड है which room does the speaker like the most, कौन सी रूम को सबसे ज़्यादा पसंद करता है स्पीकर, कौन से रूम को, जो उसका जो डाइनिंग रूम है सबसे ज़्यादा उसको पसंद करता है। उसके बाद आगे the big bunch of grapes is क्या है, पर्पल एंड स्वीट। और फोर्थ है the speaker is sure that the fruits are magical. उसके बाद में आगे हम देखते हैं इसका B part, read the following lines from the poem and answer the following questions. They tumble and tumble but never come down, though I have stood underneath a long while with my with my mouth open wide, for I always have hoped just a cherry would drop from the pile. इसमें फर्स्ट क्वेश्चन कहता है कि what does they refer, यहाँ पे जो दे जो हम वर्ड यूज करें वो किसकी तरफ संकेत करता है, ये संकेत करता है हमारा फ्रूट्स की तरफ। किसकी तरफ संकेत करता है, fruits. If they tumble and tumble why do they never come down, वो कभी नीचे क्यों नहीं आते। They never come down because they are in round hole and near the wall, क्योंकि वो कहते हैं कि दीवार के अंदर एक राउंड हॉल है उसमें वो क्या है, फिक्स किए हुए हैं। Why does the speaker stand underneath with the mouth wide? So the speaker stands underneath wide open Hoping that a cherry would drop from the piles of a fruits. उसके बाद हम जो है सेकंड देखते हैं आगे। सेकंड कहता है it's a little bit sad when you seem very near to adventures and things of that sort which nearly begin and then don't you know it is only because you are short. First कहता है what does the speaker mean by adventures. तो जो स्पीकर है वो एडवेंचर्स का, साहस का मतलब क्या बताता है यहाँ पे? ये कहता है by adventures the speaker tells about her futile efforts to reach. वो कहता है कि इसके जो छोटे छोटे प्रयास हैं उनको बताता है, उन जो मैजिकल फ्रूट्स हैं उन तक पहुंचने के लिए। Her use to ladder and chair to get fruits are also adventure, कि उसके द्वारा जो फल को पाने के लिए जिन सीढ़ियों और जो चेयर्स का प्रयोग किया जाता है वो भी क्या उसके लिए एक साहस का कार्य है। उसके B part, what adventure is the poet talking about? The poet is talking about using chair and ladder to take the magical fruit. What does the speaker blame for her lack of adventure? The speaker blames her short of height of her lack of adventure. तो वो किसको जो है दोष देती है? अपनी खुद की हाइट को, कि उसकी हाइट जो है छोटी है। आगे C part, answer the following questions. What are some of things the poet likes grandpa's house? कौन कौन सी पसंद करता है वो? The poet likes dining room, spally floors, stands and windows in her grandpa's room. Why does the poet like the dining room most? जो पोइट है वो डाइनिंग रूम को ज़्यादा पसंद क्यों करता है? The poet likes the dining room most due to its ceiling and wall. तो इसकी जो ceiling एंड वॉल के कारण जो इसको सबसे ज़्यादा वो पसंद करता है। What attempts, कौन से प्रयास had the poet made to get to the falling fruits? तो इसमें the poet stands on chairs to reach the falling. तो वो किस चीज़ का प्रयास करता है कि वो चेयर के ऊपर जो है खड़ा करके उन फ्रूट्स को खाना चाहता है। फोर्थ है what magical qualities does the poet imagine the fruit have? The poet imagines that magical fruits can make us hear things, see things or to go without being seen by however. और फिफ्थ क्वेश्चन आगे कहता है why is the poet unable to reach the fruit? तो क्यों नहीं पहुंचता? Because she too short to reach the fruits, कि वो जो है उसकी हाइट जो है वो छोटी है इसलिए वह जो फ्रूट तक नहीं पहुंच सकती। Why is the poet a little bit sad about the situation? The poet is sad about the situation because she seems near the target of reaching. ये ऐसे लगता है कि वो टारगेट तक पहुंच गई है, but her height is little too short, परंतु उसमें लास्ट में क्या है कि उसकी हाइट जो है वो छोटी रह जाती है।
तो इसके बाद में हम डी देखते हैं, think and share why is the poet fascinated by the ceiling of the dining room. The poet is fascinated by the ceiling of the dining because near the ceiling from the hole is a wall over her head a pile of fruits and the poet wants to eat the fruit. उसके बाद आगे है सेकंड देखते हैं कि the little of the poem suggest that the ceiling is painted. Why according to you him does the poet believe that the fruits is really. तो इसका देखो हम स्टार्ट करते हैं। The poet believes that, believe करता है कि ceiling and walls of the dining rooms are painted green and some fruits are evergreen looked they make real. उसके बाद आगे है ये read these collective nouns describing, तो इनके आपको अंडरलाइन करना है। अंडरलाइन the incorrect example, जो इनकोरेक्ट है, जैसे herd is often use to, इसमें शिप्स काउस, इसमें क्या आएगा जिराफ्स, क्या आएगा इसके अंदर giraffe. Crew is often use to staff a ship and ambulance a hospital, इसमें क्या आएगा हॉस्पिटल। जो जो आपका सही उसके नीचे अंडरलाइन करना आपने। Army is often use to rear the actor adventures, इस तरह इसको करके देखना है। उसके बाद आगे B part, use the appropriate prefixes, तो प्रत्यय लगाने हैं, प्रीफिक्सेस प्रत्यय लगाने from the box with right antonyms, जैसे डिस इम ये लगाना, जैसे बैलेंस, तो क्या बन जाएगा इम्बैलेंस, हम यहाँ पे इम लगा देंगे, क्या बन जाएगा इम्बैलेंस, परफेक्ट इम्परफेक्ट, और just unjust, agree disagree, correct incorrect, expected unexpected. उसके बाद आगे सी पार्ट, इस तरह सी पार्ट करना है, स्पेक्सिस लगाने इसके अंदर, जिससे ये दिया हुआ है चैंपियन, तो चैंपियनशिप हो जाएगा ये ये वाइड का क्या बनेगा वाइडेंथ, और ये हार्म का हार्मलेस। तो इस तरह आपको इस लेसन को पूरा करना है। आज के लिए बस इतना ही, thank you.